हमारे हिंदु धर्म में पूजा पाठ का बहुत ही मातों माना गया है और अनेक देवी देवताओं में हमारे हिंदु शास्त्रों में भगवान गणेश की बहुत ही माननेता है ऐसा माना जाता है कि कोई भी शुब काम शुरू करने से पहले हमें गणेश जी की पूजा करनी चाहिए और ऐसा किया भी जाता है किसी भी शुब काम में सबसे पहले गनेश जी की पूजा की जाती हैं। हिंदू धर्म के अनुसार सारे ही देवी देवताओं में भगवान गनेश जी को प्रतम पूजिनिय माना जाता है। आपको बता दें कि गणेश जी निराकार दिव्यता हैं जो भक्त के उपकार के लिए एक अलोकिक रूप में अस्थापित हैं। हिंदु पावरानिक कथाओं के अनुसार वो भगवान शिव और देवी पार्वती के पुत्र हैं। आपको बता दें कि 27 मई यानि कि आज के दिन गणेश जी की वीशेश किरपा हो रही है जिसे हमारे जीवन में बहुत से बदलाव आने वाले हैं और इस बदलाव के कारण इन तीन राशियों की किसमत चमकने वाली हैं। तो आई आपको बताते हैं कि वो तीन राशियां कौन-कौन सी हैं। पहला मेश राशी सबसे पहले हम बात करें। अगर मेश राशी की तो आज का दिन इनके लिए बहुत ही शुब होने वाला है। ये समय आपके लिए भाकिशाली रहेगा। इस समय आप किसी भी नए कारे की शुदवात करेंगे। तो आपको सफलता जरूर मिलेगी। तथा बृद्धी भी होगी। घर परिवार में सुक शान्ती बनी रहेगी। तथा किसी कारण मन में चिंता नहीं होगी। शारेरिक और मानसिक स्वास्त का आपका ठीक रहेगा। किसी पुराने मित्र से मुलाकात हो सकती है। जिससे आपका मन खुश होगा। दूसरा ब्रिशब रासी। दूसरी रासी है ब्रिशब। जिसके लिए ये समय अधिक रूप से भाकिशाली रहेगा। आप किसी भी कारे और किसी भी छेत्रों में धन प्राप्त कर सकते हैं। और आज आपको रुका हुआ धन भी वापस मिल सकता है। समाजिक मेल जोल से ज्यादा स्वास्त को प्रात्मिक्ता दी जानी चाहिए। जबकि धन आपके मुठ्यों से असानी से सरक जाएगा। आपके जीवन में धेरो खुशियां आने वाली हैं। लेकिन आपके अच्छे सितारे तंगी नहीं आने देंगे और आपका जीवन खुशी से भर जाएगा। तीसरी रासी है मिठुन राशी जिसके भाग के खुलने वाले हैं और इनके जीवन में बहुत से नए कारे होने वाले हैं। अपनी वानी पर और बहवार में कटूता न आने दें। इसका खास ख्याल रखें और आप अपने मित्रों और सगे संबंधियों से मत भेद या फिर कहा सुनी या इस्तिती न आने दें। इससे आपके संबंध खराब हो सकते हैं। आपकी आर्थिक इस्तिती अच्छी रहेगी और स्वास्ति से जुड़ी हुई परिशानिया भी खत्म हो जाएंगी। आपके परिवार में सुख और शान्ती बनी रहेगी और आपका जीवन अच्छा बीतेगा। आपकी सभी पर इच्छोल किरिपोग।